नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत 10 लाख की सहायता। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना से मिलने वाली सहायता राशि को हेमंत सोरेन सरकार ने 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए कर दिया था। इसके अलावा उसमें शामिल बीमारियों की सूची में भी इजाफा किया। इसका लाभ अब लोगों को मिलने लगा है। बता दें, भारत सरकार ने गरीबों के इलाज के लिए आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत की है। इसके तहत गरीबों को मुफ्त इलाज की सुविधा दी जाती है। हालांकि कई बीमारियां ऐसी है जिसके इलाज का प्रावधान आयुष्मान भारत योजना में नहीं है। ऐसे में इन बीमारियों से जूझ रहे लोगों के परिजन इलाज में होने वाले खर्च की चिंता में रहते हैं। ऐसे लोगों को राहत देने के लिए सीएम हेमंत सोरेन की योजना अब जमीन पर दिखने लगी है। पिछले वर्ष मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार ने मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी योजना के तहत मिलने वाली सहायता राशि को 5 लाख से बढ़ाकर 10 लाख रुपए करने का फैसला किया था। इसके अलावा इस योजना के तहत शामिल बीमारियों की संख्या को भी बढ़ाया गया। Jharkhand के 21.5 प्रतिशत स्कूलों में शौचालय उपयोग के लायक नहीं। Jharkhand में अब तक शत प्रतिशत स्कूलों में पेयजल व शौचालय जैसी मूलभूत सुविधा उपलब्ध नहीं हो पाई है। असर की वर्ष 2022 की रिपोर्ट के अनुसार स्कूल में अब तक भी पेयजल, शौचालय, पुस्तकालय, बिजली जैसी सुविधाएं नहीं हैं। रिपोर्ट के अनुसार स्कूलों में शौचालय तो बना दिया गया है, पर रख रखाव पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। इस कारण शौचालय होने के बाद उपयोग के लायक नहीं है। रिपोर्ट के अनुसार पचहत्तर पॉइंट सात फीसदी स्कूलों में शौचालय उपयोग के लायक है, जबकि इक्कीस पॉइंट पाँच फीसदी स्कूलों में शौचालय उपयोग के लायक नहीं है। शेष स्कूलों में शौचालय नहीं है। Jharkhand में पाँच पॉइंट पाँच फीसदी विद्यालयों में बालिकाओं के लिए अलग से कोई शौचालय नहीं है, जबकि तीन पॉइंट सात फीसदी स्कूलों में शौचालय में ताला लगा रहता है। Jharkhand बंदी को लेकर पुलिस सुरक्षा के व्यापक इंतजाम। एमसीसीआई माओवादी की Jharkhand बंदी को लेकर राज्य पुलिस ने सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किए हैं। पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को बंदी को लेकर सुरक्षा व्यवस्था दुरुस्त करने का आवश्यक दिशा निर्देश जारी किया है। नक्सल प्रभावी इलाकों में लॉन्ग रेंज पेट्रोलिंग और सघन सर्च अभियान चलाया जा रहा है। बता दें, राज्य पुलिस प्रवक्ता IG operation Amol V Homkar की माने तो नक्सली सुरक्षा बलों की कार्रवाई से हताश में हैं। इसी कारण अपनी उपस्थिति दर्ज कराने के लिए इस तरह की घोषणा कर रहा है। बंदी का कोई असर नहीं होगा, लोग अपने दिनचर्या की तरह काम करेंगे। गौरतलब है कि नक्सलियों ने कुख्यात नक्सली और 15 लाख के इनामी कृष्णा हंसदा की गिरफ्तारी के विरोध में बंद बुलाया है।
शराब के नशे में Jharkhand पुलिस के जवान सड़क पर कर रहा था नौटंकी। धनबाद जिला पुलिस मुख्यालय से कुछ ही दूर पर सदर थाना है। सदर थाना क्षेत्र के रणधीर वर्मा चौक, जहां बीच सड़क पर शराब के नशे में बेसुध Jharkhand पुलिस के जवान नौटंकी कर रहा था। राहगीर तमाशबीन बनकर देख रहे थे। पुलिस की वर्दी में शराब पीकर बीच सड़क पर गिरे जवान को देख लोग अचंभित थे। बता दें, पुलिस की वर्दी में जवान शराब के नशे में इतना चूर था कि उसे कुछ पता तक नहीं चल रहा था। इस दौरान पुलिस जवान सड़क पर सो रहा था, फिर कुछ देर में बैठकर कुछ बोल रहा था। जवान खड़ा होने की कोशिश भी कर रहा था, लेकिन नशे के हालात में अपने पांव पर खड़ा नहीं हो पा रहा था। नशे के हालात में बेसुध Jharkhand पुलिस के जवान को हर कोई आते जाते देख रहा था। Jharkhand पुलिस के बच्चों के लिए स्वास्थ्य और शैक्षणिक सुविधा होगा बहाल। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि राज्य के सभी पुलिस लाइनों, वाहिनियों, कैंपों, ट्रेनिंग सेंटरों, पिकेट और इससे जुड़ी दूसरी इकाइयों का अगले दो वर्षों में कायाकल्प किया जाएगा। वाहिनियों, कैंपों व पुलिस लाइन आदि में पुलिसकर्मियों के लिए जिम की व्यवस्था होगी ताकि वे चुस्त दुरुस्त रह सकें। उन्होंने कहा है कि पुलिस बल के जवानों को अन्य विकसित राज्यों की व्यवस्था से भी बेहतर व्यवस्था राज्य के पुलिसकर्मियों के लिए मुहैया कराने के लिए प्रतिबद्ध सरकार है। साथ ही इनकी स्वास्थ्य सुविधा व इनके बच्चों के लिए शैक्षणिक सुविधा बहाल की जाएगी। वहीं राज्य के पुलिसकर्मियों में व्याप्त सभी शिकायतों को समाप्त किया जाएगा। आने वाले दिनों में हमारी सरकार पुलिसकर्मियों को कार्य क्षेत्र में आने जाने की सुविधा, खाने पीने की सुविधा, वर्दी इत्यादि सहित अन्य सुविधाओं को और बेहतर करने का काम करेगी। निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय को रोजगार की जांच। Jharkhand के निजी क्षेत्रों में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन हो रहा है या नहीं, इसकी जांच के लिए Jharkhand विधानसभा ने पाँच विधायकों की एक कमेटी बनाई है, जिसमें नलिन सोरेन कमेटी के संयोजक हैं, जबकि प्रदीप यादव, नारायण दास, सुदिव्य कुमार और भूषण बड़ा सदस्य बनाए गए हैं। कमेटी गैर सरकारी कार्यालयों के साथ साथ सरकारी कार्यालयों में विभिन्न एजेंसियों द्वारा उपलब्ध कराए गए मानव श्रम की भी जाँच करेगी। कमेटी 45 दिनों में अपनी रिपोर्ट विधानसभा अध्यक्ष को सौंपेगी। इस कमेटी का गठन विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दौरान ध्यानाकर्षण में उठे एक सवाल के आलोक में किया गया है। सहजन के फल फूल के साथ पत्तियों से दूर होती है बीमारियाँ। सहजन के फूल, फल व पत्ती का सेवन स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभकारी है। आयुर्वेदिक चिकित्सक डॉक्टर मनीष ने बताया है कि दूध की तुलना में सहजन में चार गुना अधिक कैल्शियम व दोगुना प्रोटीन पाया जाता है। सहजन की पत्तियों में विटामिन सी होता है। फल, फूल व पत्तियों में carbohydrate, protein, calcium, potassium, iron, magnesium, vitamin A, C व बी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है। इसके फूल व फल की सब्जी बनाई जाती है। सहजन की पत्तियाँ बीपी, वजन घटाने, नेत्र रोग, मोच, साटिका, गठिया में लाभदायक है। इसके फूल कफ व पेट के रोग में फायदा पहुंचाता है। वहीं सहजन इम्यूनिटी बढ़ाने में मददगार है। वर्तमान बाजार में सहजन का फल एक सौ बीस रुपये व फूल अस्सी रुपये प्रति किलो, जबकि पत्ता दस रुपये बंडल बिक रहा है।
देवघर में दो साल बाद निकलेगी शिव बारात। करीब दो बरस बाद 18 फरवरी को महाशिवरात्रि में बाबा बैद्यनाथ की नगरी देवघर में शिव बारात निकलेगी। करीब 26 वर्ष पुरानी इस परंपरा को बरकरार रखने के लिए गोड्डा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे आगे आए हैं। सांसद डॉक्टर दुबे ने बताया है कि दो वर्ष कोविड की वजह से महाशिवरात्रि में शिव देवघर में शिव बारात नहीं निकल पाई थी। इस शिव बारात में लाखों लोग का आस्था जुड़ा हुआ है। देश भर के लाखों शिव भक्त शिव बारात देखने देवघर पहुंचते हैं। दो बरस बाद फिर से इस परंपरा को आगे बढ़ाते हुए इसकी तैयारी की जा रही है। दहेज के लिए महिला को जिंदा जलाने वाले पति और सास ससुर को उम्र कैद। Jharkhand के गोड्डा जिले में दहेज के लिए विवाहिता को किरोसिन छिड़क कर जलाकर मार देने के मामले में मोतिया निवासी पति रमन कुमार, ससुर सुभाष हरिजन एवं सास सुशीला देवी को जिला जज तृतीय जनार्दन सिंह की अदालत ने उम्र कैद की सजा सुनाई है। न्यायालय ने तीनों दोषियों को चौदह वर्ष सश्रम कारावास तथा पच्चीस हजार रुपये जुर्माना भरने की सजा सुनाई। जुर्माना नहीं भरने पर एक साल अतिरिक्त कारावास की सजा काटनी होगी। बता दें 19 जुलाई 2014 की घटना को लेकर मोतिया ओपी पर की गई शिकायत के आधार पर मुफस्सिल थाना में कांड अंकित कर पुलिस अनुसंधान शुरू किया गया था। पलामू लाइन में नशे की हालात में पुलिस जवान ने चलाई गोली। Jharkhand के पलामू के मेदिनीनगर इलाके में उस वक्त हड़कंप मच गया जब नशे की हालत में पुलिस जवान ने शुक्रवार की सुबह परेड के दौरान फायरिंग कर दी। हालांकि दूसरे जवान की तत्परता से कोई अनहोनी न हो सकी। आरोपित जवान के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है। जानकारी के मुताबिक पलामू पुलिस लाइन में शुक्रवार सुबह गणतंत्र दिवस की तैयारियों को लेकर जवान परेड कर रहे थे। करीब साढ़े नौ बजे अचानक गोली चलने की आवाज़ आई। परेड में शामिल पुलिस लाइन के अधिकारी और जवान जिस ओर से आवाज़ आई थी उस दिशा में दौड़े। वहां एक राइफल को एक तरफ से संतरी शशि पासवान और दूसरी तरफ से वीरेंद्र पासवान पकड़े हुए थे। दूल्हा बन दुल्हन से शादी रचाने पहुंच गई युवती। Jharkhand में रामगढ़ के गोला थाना क्षेत्र के जराडी गांव में एक युवती गुरुवार को युवक की वेशभूषा में एक आदिवासी युवती से शादी करने पहुंच गई। युवती ने लड़की वालों से मोबाइल पर ही शादी के लिए संपर्क किया था। लड़की वालों को उनसे एक मध्यस्थ से कहलवाया था कि लड़का बाहर में काम करता है, इसलिए एक ही दिन में लगन और विवाह होगा। गुरुवार देर रात शादी के लिए दूल्हे के भेष में युवती बारातियों के साथ दुल्हन के घर पहुंच गई। शादी के मंडप में बैठने के बाद ग्रामीणों को उसका हुलिया और नैन नक्शा को देखकर शक हुआ। इसके बाद वहां उपस्थित महिलाओं ने दूल्हा बनी युवती से यह बात कही और उसके पुरुष होने का प्रमाण देने को कहा।
हाथ से हाथ जोड़ो अभियान को Jharkhand में ऐतिहासिक बनाने की तैयारी। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे फरवरी महीने में Jharkhand आएंगे। अभी तक के तय कार्यक्रम के अनुसार 9 फरवरी को वह पाकुड़ में कांग्रेस की हाथ से हाथ जोड़ो अभियान का शुभारंभ करेंगे। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष की पहले Jharkhand दौरे को लेकर Jharkhand प्रदेश कांग्रेस ने तैयारियां शुरू कर दी है। पार्टी के प्रदेश कार्यालय में हाथ से हाथ जोड़ो कार्यक्रम को राज्य में ऐतिहासिक बनाने तथा राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की Jharkhand यात्रा को सफल बनाने के लिए बैठक की गई, जिसमें प्रदेश उपाध्यक्ष अनादि ब्रह्मा, कार्यकारी अध्यक्ष केशव महतो, कमलेश सहित कई पार्टी पदाधिकारी शामिल हुए। एनआरएचएम कर्मियों की हड़ताल छठे दिन भी जारी। अपने अस्थायीकरण की मांग को लेकर हड़ताल पर बैठे एनआरएचएम कर्मियों की हड़ताल आज छठे दिन भी जारी रही। हड़ताल के कारण स्वास्थ्य सेवा पर व्यापक असर हो रहा है। एनआरएचएम कर्मियों की हड़ताल का ज़्यादा प्रभाव रेफरल यूनिट सेंटर पर ज़्यादा देखने को मिल रहा है, क्योंकि इन सेंटर से जुड़े एक सेंटर पर गांव की गर्भवती महिलाओं का सुरक्षित प्रसव कराया जाता है। स्ट्राइक पर रहने के कारण विभाग द्वारा ऐसी चिन्हित महिलाओं को सदर अस्पताल लाकर उनका प्रसव तथा इलाज किया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.